Hello friends, welcome to sunbik classes. आज 9 october है। आज के जितने भी प्रमुख current affairs है सभी जानेंगे। शांति के नोबेल पुरस्कार किसे मिला, भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया गया, repo rate reverse repo rate कितना है, सभी के बारे में चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज के प्रमुख current affairs. पहला, पीस या शांति का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया, किसे प्रदान किया गया? ऑप्शन मारिया रेसा, दिमित्री मुराटोव, दोनों या ग्रेटा थनबर्ग। और इसका सही है दोनों को मिला है, मारिया रेसा और दिमित्री मुराटोव को। अब इन्हें क्यों मिला है? तो इन्हें अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा के लिए उनके प्रयासों के लिए सम्मानित किया गया है, जो लोकतंत्र और अस्थायी शांति के लिए आवश्यक है। आइए तो अब जान लेते हैं ये दोनों हैं कौन। ये दोनों पत्रकार हैं। मारिया रेसा फिलीपींस के हैं और वहां स्थित समाचार संगठन रैपलर की सीईओ हैं, जबकि दिमित्री मुराटोव रूसी समाचार पत्र नोवाजा गजेटा के प्रधान संपादक हैं। अब जान लेते हैं कि 2021 का नोबेल पुरस्कार किन-किन को अभी तक मिल चुका है। अब्दुल रज्जाक गुरनाह को साहित्य के लिए, सुकोरो मनाबे, क्लाउस हैसलमैन एवं जियोर्जियो पेरिसी को भौतिकी के लिए, बेंजामिन लिस्ट एवं डेविड डब्ल्यू सी मैकमिलन को रसायन विज्ञान के लिए एवं डेविड जूलियस और अर्देम पटापाउ को चिकित्सा के नोबेल पुरस्कार अभी तक मिल चुके हैं। नेक्स्ट जान लेते हैं, हेनली पासपोर्ट इंडेक्स में भारतीय पासपोर्ट का रैंक कितना है? हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारतीय पासपोर्ट का रैंक कितना है? ऑप्शन है चौरानवे, नब्बे, तिरानवे, छियानवे और इसका सही आंसर है नब्बे। इस बार हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत की रैंक छह पायदान फिसल कर नब्बे पर आ गई है। पिछले साल यानी 2020 में चौरासवें स्थान पर था और इस बार जापान और सिंगापुर शीर्ष पर है, जबकि दक्षिण कोरिया और जर्मनी दूसरे स्थान पर है। नेक्स्ट देखते हैं, किस राज्य ने मिशन कवच कुंडल अभियान शुरू किया है? किस राज्य ने मिशन कवच कुंडल अभियान शुरू किया है? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना और इसका सही आंसर है महाराष्ट्र। अब ये मिशन कवच कुंडल है क्या? तो ये मिशन है कोविड नाइन्टीन के खिलाफ एक विशेष टीकाकरण अभियान है। इस मिशन कवच कुंडल के तहत प्रतिदिन पंद्रह लाख लोगों का टीकाकरण किया जाएगा।
अब महाराष्ट्र के बारे में कुछ जान लेते हैं। महाराष्ट्र में टोटल 36 जिले हैं और यहाँ लोकसभा सीटें 48 हैं और राज्यसभा सीट 19 है और जिले कितने थे? 36। नेक्स्ट देख लेते हैं, भारत और किस देश के बीच सैन्य अभ्यास अजय वॉरियर शुरू हुआ? ऑप्शन है नेपाल, बांग्लादेश, ब्रिटेन, रूस। और इसका सही आंसर है ब्रिटेन के साथ शुरू हुआ अजय वॉरियर्स। यह सैन्य अभ्यास भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच उत्तराखंड के चौबटिया में शुरू हुआ है और यह अभ्यास का छठा संस्करण होगा। दो और सैन्य अभ्यास भारत और ब्रिटेन के बीच होता है, कोंकण और इंद्रधनुष, यानी टोटल तीन होते हैं। कौन कौन? तो कोंकण, इंद्रधनुष, अजय वॉरियर्स। नेक्स्ट देखते हैं, 18 अक्टूबर के लॉन्च होने वाली पुस्तक द कस्टोडियन ऑफ ट्रस्ट के लेखक कौन है? ऑप्शन है विजय गोखले, चेतन भगत, रजनीश कुमार, कुलप्रीत यादव। और इसका सही आंसर है रजनीश कुमार। इस पुस्तक के माध्यम से कुमार ने एक बैंकर के रूप में एसबीआई में एक पीओ अधिकारी होने से लेकर 2017 में इसके अध्यक्ष बनने तक अपनी यात्रा को साझा किए हैं। ऑप्शन में विजय गोखले हैं, जिनकी हाल फिलहाल अभी बुक लॉन्च हुई थी लॉन्ग गेम। चेतन भगत की 400 डेज बुक लॉन्च हुई है और कुलप्रीत यादव की बैटल ऑफ रेजांगला उनकी नई पुस्तक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, नवासीवां भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया गया? नवासीवां भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया गया? ऑप्शन है 8 अक्टूबर, 9 अक्टूबर, 10 अक्टूबर, 11 अक्टूबर। और इसका सही आंसर है 8 अक्टूबर। 8 अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस मनाया गया। इसी दिन भारत में वायुसेना की आधिकारिक तौर पर 1932 में यूनाइटेड किंगडम की रॉयल एयरफोर्स के सहायक बल के रूप में खड़ा किया गया था। हर वर्ष यह दिवस हिंडन वायुसेना स्टेशन गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में मनाया जाता है। आइए जान लेते हैं कि थल सेना दिवस कब मनाया जाता है। तो थल सेना दिवस जनवरी 15 में मनाया जाता है और नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया जाता है और ये भारतीय वायुसेना 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, कौन विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई है? विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई है। ऑप्शन है विनेश फोगाट, सरिता मोर, अंशु मलिक, साक्षी मलिक। और इसका सही आंसर है अंशु मलिक। अंशु मलिक विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किस एनजीओ गैर सरकारी संगठन को सामाजिक प्रभाव के लिए महात्मा पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? महात्मा पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। ऑप्शन है HelpAge India, Lotus Petal Foundation, Lepra Society, Smile Foundation. और इसका सही आंसर है लोटस पेटल फाउंडेशन। यह गुरुग्राम में स्थित है। यह शहर के अर्ध शहरी क्षेत्रों में रहने वाले वंचित बच्चों के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य, देखभाल और पोषण में योगदान के लिए मान्यता दी गई है। इसीलिए इनको पुरस्कार दिया गया है महात्मा पुरस्कार 2021। नेक्स्ट देख लेते हैं, किस देश ने 2050 तक शुद्ध शून्य ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन की योजना की घोषणा की है? शुद्ध शून्य ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन की योजना की घोषणा की है। Option UAE, Canada, Bharat, Saudi Arab. और इसका सही आंसर है यूएई। अब जान लेते हैं कि शुद्ध उत्सर्जन का क्या तात्पर्य है। तो यह है उत्पादित ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन और वातावरण से हुए ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन के बीच एक समग्र संतुलन प्राप्त करना है। नेक्स्ट देख लेते हैं, मैसूर दशहरा उत्सव का उद्घाटन 2021 में किस दिन में हुआ? और इसका ऑप्शन है 5 अक्टूबर, 6 अक्टूबर, 7 अक्टूबर, 8 अक्टूबर। और इसका सही आंसर है 7 अक्टूबर। 7 अक्टूबर को मैसूर दशहरा उत्सव का उद्घाटन हुआ है। यह चामुंडी हिल्स में विश्व प्रसिद्ध मैसूर दशहरा मनाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि देवी चामुंडा ने इसी दिन महिषासुर राक्षस का वध किया था और उसकी मृत्यु के बाद शहर का नाम मैसूर पड़ा। नेक्स्ट देख लेते हैं, जलवायु अभियान के लिए यूके पीएम का पुरस्कार जीतने वाली भारतीय मूल की लड़की का क्या नाम है? ऑप्शन है Alexa, Sarah Johnson, Alisa Gadhiya, Mary Ford. और इसका सही आंसर है अलीसा गढ़िया। भारतीय मूल की ये छह साल की लड़की है, मात्र छह साल की लड़की है, जो ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन के पॉइंट्स ऑफ लाइट पुरस्कार के विजेता बनी है। यह कूल अर्थ कूल अर्थ की मिनी एम्बेसडर भी है, जो वनों की कटाई और जलवायु परिवर्तन के मुद्दों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए अभियान चलाती है और इसने यूके पीएम पुरस्कार जीत ली है।
नेक्स्ट है, एचएएल ने इसरो को दिया सबसे भारी semi cryogenic propellant tank. HAL ने इसरो को दिया सबसे भारी semi cryogenic propellant tank. RBI repo दर 4% और रिवर्स रेपो दर 3.35% पर अपरिवर्तित रहा, इसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया। रेपो दर वो दर होता है जिससे आरबीआई बैंक को लोन देता है और रिवर्स रेपो दर वो दर होता है जिसमें आरबीआई बैंक से लोन लेता है। नेक्स्ट है, एनटीपीसी ने इलेक्ट्रिक डी फ्रांस एसए के साथ किया समझौता। एनटीपीसी ने ईडीएफ से किया समझौता। ये थे आज के प्रमुख current affairs. धन्यवाद।